नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel rare facts में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम मौसम्बी के बारे में बात करेंगे, जो कि एक नींबू प्रजाति का ही फल है, परंतु नींबू से कई गुना ज़्यादा लाभदायक है। दोस्तों, मौसमी का फल नारंगी के बराबर आकार का होता है। मुंबई और गुजरात में मौसमी को मौसमी कहते हैं और उत्तर भारत में भी बहुत सारी जगह पर इसे मुसम्मी या फिर मौसमी कहते हैं। उत्तर प्रदेश में इसे मीठा नींबू भी कहा जाता है। मौसमी का रस साबुन, शराब तथा अन्य पेयों में डाला जाता है। इसके छिलके से निकला हुआ तेल जल्दी उड़ जाता है, इसलिए इसके तेल को जैतून के तेल के साथ मिलाकर उपयोग किया जाता है। दोस्तों, मौसमी का उपयोग पोषक आहार के रूप में होता है। मौसमी की तीन किस्में नेवल, जुमेका और माल्टा है। मौसमी की कलम लगाने से आजकल इसकी अनेक प्रजातियां उपजती है। नेवल किस्म अमेरिका में उत्तम मानी जाती है। माल्टा का छिलका व रस लाल रंग का होता है। मौसमी के फल एक आधा महीना तक बिना बिगड़े ज्यों के त्यों बने रहते हैं, इसलिए इनको लॉन्ग टाइम तक स्टोरेज किया जा सकता है। दोस्तों, मौसम्बी में अनेक तरह के विटामिन होते हैं। इसमें calcium, proteins, fibres, iron, potassium, phosphorus भरपूर मात्रा में फैले होते हैं। दोस्तों, मौसम्बी का पेड़ छह मीटर तक ऊंचा और फैला हुआ होता है। यह कांटों से युक्त और हमेशा भरा रहता है। मौसमी फल कच्ची अवस्था में हरे रंग का तथा पकने पर सुनहरा या नारंगी रंग का हो जाता है, जो कि अलग अलग प्रजातियों पर डिपेंड करता है। फल के अंदर चिकने सफेद रंग के तथा नुकीले बीज होते हैं। मौसमी का रस शारीरिक शक्ति और भूख बढ़ाता है। मौसम्बी का वानस्पतिक नाम अगर बात करें तो सिट्रस सिनेंसिस ओसबेक कहा जाता है और मौसम्बी एक रूटेसी कुल का पौधा है। मौसमी न सिर्फ शरीर में जल की कमी को पूरा करने में मदद करता है, बल्कि कई तरह से रोगों में भी ये हमें फायदा पहुंचाता है। इसके अलावा मौसमी में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।